हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज हम आपके लिए दो ऐसी नई रेसिपी लेकर आए हैं जो बनाने में तो काफ़ी आसान है लेकिन स्वाद इसका लाजवाब है। बच्चे हो या बड़े सभी इसे मज़े के साथ खाएंगे और इसे खाते ही आपको भरपूर एनर्जी भी मिलेगी। तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें लेना है भुने हुए चने। तो मैंने एक बड़ा कप ये चने लिए हैं और इसे बिल्कुल फाइन पाउडर होने तक पीस लेना है। दोस्तों अगर आपके पास चने का सत्तू हो तो वो भी आप ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसे पीसा है, मतलब चने को पीस कर लिया है। अब इसमें हमें ये सारी चीज़ें डालनी हैं जिससे हमारी स्टफिंग बहुत ही चटपटी बनेगी। तो मैंने यहाँ पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया लिया है, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक मैंने प्याज ली है। सभी चीज़ों को बिल्कुल फाइन चॉप कट करना है। साथ ही डालेंगे अचार का मसाला। इसमें आपको तेल और मसाला ज़्यादा लेना है और अचार के जो आम के पीसेस होते हैं ना उसे भी लेना है। साथ ही डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसे मिला लेना है। दोस्तों यहाँ पर हमने अचार का तेल और मसाला ज़्यादा इसके लिए लिया है क्योंकि ये जो हमारी स्टफिंग है ना उसमें अच्छी बाइंडिंग आ जाए, खाने में भी ज़्यादा चटपटी लगे और वैसे ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। तो ये हमारी स्टफिंग हो चुकी है तैयार, जो दिखने में इतनी शानदार लग रही है और आप इसे ऐसे भी खाएंगे ना तो खाने में ये बहुत अच्छी लगती है। मैंने तो स्टफिंग बनाते बनाते ही दो चार चम्मच ऐसे ही खा लिए थी, बहुत अच्छी लगती है। चलिए अब आटा लगाते हैं। तो मैंने यहाँ पर तीन बड़े कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और बारीक कटी हुई हरी धनिया डालना है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हमें आटा लगाना है। तो जैसे हम चपाती के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल ऐसा ही आटा लगाना है और इसका आटा मल लेना है। चलिए आटा लग चुका है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर इसे थोड़ी देर रेस्ट देंगे। इसे हमें थोड़ी देर रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। जब तक ये रेस्ट करेगा तब तक हम चोखा बनाएंगे। मतलब जो हम आज बैंगन की रेसिपी बनाएंगे वो बहुत ही अलग होगी, बहुत टेस्टी लगेगी और इस पराठे के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पर दो बैंगन, हरी मिर्च, टमाटर और लहसुन की कलियाँ ली है। तो सबसे पहले हमें बैंगन को कट करना है। तो दोस्तों आज हम जो baingan bharta या फिर बैंगन का जो चोखा बना रहे हैं वो थोड़ा डिफरेंट है, लेकिन खाने में यकीन मानिए बहुत अच्छा लगता है। तो इसके आपको इस तरीके से पतले पतले पीसेस करने हैं, ज़्यादा पतले नहीं करने हैं। एक बैंगन के आप तीन से चार पीसेस कर सकते हैं।
इस तरीके से काट लेना है और फिर हमें लेना है एक बड़ा सा तवा। तो मैंने यहाँ पर एल्यूमिनियम का तवा लिया है, आप आयरन का तवा भी ले सकते हैं। इसके अंदर हमें तेल डालना है, लगभग दो से तीन बड़े चम्मच तेल डालेंगे, उसे अच्छे से फैलाएंगे और फिर जो हमने बैंगन के टुकड़े काटे हैं ना, उसे इस तरीके से अरेंज करना है। तो आज हम बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में जो चोखा बनता है ना, बिल्कुल ऐसा हम रेडी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर देखिए तवे में ही टमाटर, मिर्च और जो लहसुन की कलियाँ थी वो भी डाल दी है और इसे अब हम भूनेंगे। जी हाँ दोस्तों, इसे हमें भूनना है और बैंगन के हमने जो पीसेस किए हैं ना, इसे वो गल भी जाते हैं, टमाटर भी अच्छे से भून जाएंगे, साथ ही जो मिर्ची और जो लहसुन है वो भी सॉफ्ट हो जाएंगी। दोस्तों ये चोखा अगर चूल्हे में इस तरीके से बन जाए ना, बहुत शानदार लगता है, क्योंकि उसमें वो चूल्हे का वो स्मोकी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो दोस्तों हरी मिर्च और लहसुन को थोड़ा सा भून लेने के बाद हमें निकाल लेना है, क्योंकि ये सॉफ्ट हो चुके हैं, इसे पकने के लिए टाइम नहीं लगता है। और जो पतले पीसेस थे बैंगन के, उसे भी हमें निकाल लेना है, क्योंकि वो भी अब हो चुके हैं। चलिए अब दोस्तों जो बड़े-बड़े पीसेस हैं और जो टमाटर है उसे ज़्यादा सॉफ्ट होने तक हमें भून लेना है। तो ज़्यादा देर नहीं लगती है, बस ये भी सॉफ्ट हो चुके हैं। और जो हमारे टमाटर और जो बैंगन है ना, उसे अब हमें थोड़ा ठंडा होने देना है, क्योंकि काफ़ी गर्म है। और जो हमने हरी मिर्च और लहसुन को जो अलग करके रखा है ना, उसे हमें कूट लेना है। मतलब आप इसे किसी खलबत्ते में डालकर कूट लीजिए या फिर मिक्सर में आपको इसे दरदरा पीस लेना है। हल्का दरदरा ही रखिए, तभी ये बहुत मज़ेदार लगेगा। इसकी पेस्ट नहीं बनाना है, क्योंकि खाते वक्त इसका क्रंच भी एक अलग सा जायका देता है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसे अच्छे से क्रश कर लिया है और अब हमें एक बोल में ये टमाटर और बैंगन को डाल देना है। तो आप देख सकते हैं टमाटर के अंदर के जो छिलके हैं वो अलग होने लगे हैं, तो उसे आपको अलग कर लेना है। अब इसे मैशर से अच्छे से मैश कर लेंगे और बिल्कुल इसे एक स्मूथ, जैसे हम भरते के लिए बैंगन को करते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही आपको इसे मैश कर लेना है। अब जैसे ये मैश होगा ना दोस्तों, हमें इसमें वो मिर्ची और लहसुन का दरदरा पेस्ट ऐड करना है। साथ ही हमें बाकी की चीज़ें भी ऐड करनी है। तो मैंने एक बड़ी प्याज बिल्कुल बारीक काट कर डाली है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक, साथ ही मैंने लाल मिर्च डाली है, इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा सरसों का तेल ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और खटाई के लिए एक चम्मच आमचूर का पाउडर। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये हमारा बहुत ही बेहतरीन चोखा या फिर इसे आप baingan bharta भी कह सकते हैं, बनकर तैयार हो चुका है।
दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए अब हम बनाते हैं पराठे। तो आटे ने भी रेस्ट कर लिया है दोस्तों। इसे थोड़ा सा हम मिक्स कर लेते हैं, अच्छे से सेट कर लेते हैं और फिर इसमें से एक पेड़ा लेकर हमें इसका बॉल बनाना है और थोड़ा सा इसे बेल लेना है। अब दोस्तों हमें इसके अंदर स्टफिंग डालनी है। तो यहाँ पर स्टफिंग आप दो से तीन चम्मच डालिए और फिर इसे जैसे हम कचौड़ी पैक करते हैं ना, बिल्कुल ऐसे इसे पैक करना है। अच्छे से पैक करने के बाद हमें इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगाना है और फिर इसे बेलना है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर इसे बेलना शुरू किया है और बहुत आसानी से ये बन जाता है। और इसे बेल लेने के बाद आयरन के तवे में ही डालकर आपको सेकना है। ये देखिए दोस्तों, कितने आसानी से हमने ये पूरा पराठा बना लिया है बिना कोई दिक्कत के। चलिए अब यहाँ पर तवे को गरम कर लिया है और अलटते पलटते आपको देसी घी ही लगाकर इसे सेकना है। जहाँ दोस्तों देसी घी लगाएंगे ना तभी इसका जायका कई गुना बढ़ जाएगा। बट अगर आप नहीं खाते हैं देसी घी तो आप तेल या बटर भी लगा सकते हैं। मैंने देसी घी लगाया है और जैसे ही हम इसे घी लगाकर सेकेंगे तो ये किस तरीके से फूलेगा अभी आप देख लीजिए। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल गुब्बारे जैसे फूलने लगा है और यकीन मानिए खाने में ये इतना ज़्यादा अच्छा लगता है कि आप इसे ज़रूर बनाएंगे। जब एक बार खा लेंगे तो आपको ये बार-बार बनाने की इच्छा होगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं एक ये पराठा बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरीके से मैं आपको दूसरा पराठा भी सेक कर दिखाती हूँ। जितने भी आप पराठे बनाएंगे ना दोस्तों, सारे के सारे फुले फुले ही बनेंगे, क्योंकि इसके अंदर का जो चने का सत्तू जो पाउडर है ना, वो इसे फुलाने में काफ़ी मदद करता है। ये देखिए, अगर आपका पराठा फूट भी गया है या फट भी गया है तब भी वो फूलेगा। ये देखिए, मैं अभी आपको ये दूसरा पराठा सेक कर दिखा रही हूँ। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से ये भी फूला है और खाने में बहुत अच्छा लगता है। बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, इसे सफ़र में भी ले जा सकते हैं और सभी इसे बहुत मज़े के साथ खाएंगे। तो इसी तरीके से आपको सारे पराठे बना लेने हैं। देखिए मैंने यहाँ पर पराठे बना लिए हैं और इसके साथ परोसिए यह हमारा शानदार baingan bharta या फिर baingan chokha. तो आप इसे baingan bharta कहते हैं या baingan chokha, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो इसे भी हमने निकाल लिया है, इसे सर्व कर लिया है इन पराठों के साथ। चलिए अब इसका मज़ा लेते हैं दोस्तों। दिखने में तो आपको ये टेम्पटिंग लग ही रहा है, लेकिन खाने में ये उससे भी ज़्यादा लाजवाब लगता है। और इसके अंदर की जो स्टफिंग है ना, कितनी ज़्यादा भरी भरी है और अचार का वो खट्टा तीखा चटपटा स्वाद इसे कई गुना ज़्यादा अच्छा बनाता है।
तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसे इस चोखे के साथ खाया, बहुत शानदार लगता है। यकीन मानिए दोस्तों, इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।